दोस्तों, इस वीडियो में हम ट्वेल्थ क्लास की पोइट्री की first poem character of a happy life के सारे स्टेंजास की स्टडी करेंगे। दोस्तों, दूसरी वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं और आप चैनल की प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कर लें। फ्रेंड्स, पहले स्टेंजा की स्टडी करते हैं। Explain with reference to the context one of the following extracts. Friends, इस पूरी पोएम को मैं पहले ही एक्सप्लेन कर चुका हूँ सिर्फ हिंदी में, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप देख सकते हैं। फिर भी मैं दोबारा हल्का सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। How happy is he born or taught that serveth not another's will, whose armour is his honest thought and simple truth his utmost skill. वे अपने जन्म और शिक्षा से कितना खुश है जो दूसरे के इच्छा के अनुसार काम नहीं करता है, जिसकी सुरक्षा कवच उसकी ईमानदार सोच है और साधारण सच ही उसके महान गुण हैं। सबसे पहले हम स्टेंजा के शुरू के अल्फाज लिख लेंगे, जैसे how happy is, उसके बाद डैश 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 लगा देंगे, फिर लास्ट का लिखेंगे जैसे हिज अटमोस्ट स्किल। पहली हेडिंग है रेफरेंस, इसके अंदर लिखेंगे these beautiful lines have been taken from the famous poem character of a happy life composed by Sir Henry Wotton. Compose का मतलब होता है लिखना। इसकी हिंदी है ये खूबसूरत पंक्तियाँ मशहूर poem character of a happy life से ली गई हैं, जिसको सर हेनरी बॉटम ने लिखा है। सेकेंड हेडिंग है कॉन्टेक्स्ट, इसके अंदर लिखेंगे in these charming lines the poet tells us. हमें इस लाइन को हर एक कॉन्टेक्स्ट के अंदर कंपलसरी करना है। About the secret of a happy life. Poet हमें इन आकर्षित लाइनों में एक खुशहाल ज़िंदगी के राज के बारे में बताता है। He says that some of the essential qualities of a happy man are freedom, honesty and truth. वे कहता है कि सुखी आदमी के कुछ गुणों में से आज़ादी, ईमानदारी और सच है। इसके बाद हमें एक्सप्लेनेशन करनी होती है, जिसके अंदर हम पूरे स्टेंजा का खुलासा करते हैं। Here the poet says that, ये लाइन भी हमें हर एक एक्सप्लेनेशन में कंपलसरी करनी है। पोएट हमसे यहाँ कहता है कि the man who doesn't work according to others wish, वे शख्स जो दूसरों की इच्छा के अनुसार काम नहीं करता है। There is no ill will for anyone in his life.
उसकी ज़िंदगी में दूसरों के लिए बुरी इच्छा नहीं होती है। So he needs no protection, इसलिए उसे किसी की सुरक्षा की ज़रूरत नहीं है। Truth is his only talent, सिर्फ सच उसका हुनर होता है। He needs no other talent, उसे दूसरों की हुनर की ज़रूरत नहीं है। This is the gift of God, ये उसके लिए ईश्वर का तोहफा है। Which helps him to lead a happy and honourable life, जो उसको एक ईमानदार और खुशहाल ज़िंदगी में आगे बढ़ने में मदद करता है। सेकेंड स्टेंजा की स्टडी करते हैं। Whose passions not his masters are, जिसकी इच्छाएं उसकी मालिक नहीं है। Whose soul is still prepared for death, जिसकी आत्मा मरने के लिए हमेशा तैयार रहती है। Untied unto the world with care, वे दुनिया की फिक्रों के साथ आज़ाद रहता है। ऑफ प्रिंसली लव और वल्गर ब्रीथ, राजाओं का प्यार और बुरे लोगों की आलोचना से भी दूर रहता है। सबसे पहले हम स्टेंजा का शुरू का भाग लिख लेंगे, हुज पेशेंस, उसके बाद डैश डैश लगाएंगे, लास्ट का लिखेंगे वल्गर ब्रीथ। रेफरेंस है, these beautiful lines have been taken from the famous poem character of a happy life composed by Sir Henry Wotton. उसके बाद हम कॉन्टेक्स्ट लिखेंगे। In these charming lines the poet tells, जैसे मैंने पहले बतलाया था, इस लाइन को हमें हर एक कॉन्टेक्स्ट में कंपलसरी करना है। About us some qualities essential for a happy man, इन आकर्षित लाइनों में पोएट हमें एक खुशहाल आदमी के कुछ ज़रूरी गुणों के बारे में बताता है। A happy person has self control, एक खुशहाल आदमी खुद पर कंट्रोल रखता है। He is not interested in worldly things, वे दुनिया की चीज़ों में दिलचस्पी नहीं लेता है। इसकी explanation है, here the poet says that, इस लाइन को हमें हर जगह कंपलसरी करना है, जैसे मैंने पहले बताया है। एंगर और love don't control his actions, यहाँ पोएट हमसे कहता है कि गुस्सा और प्यार उसके कामों को कंट्रोल नहीं करता है। His conscience is not his master but also he is owner of his conscience. Conscience mean ज़मीर या अंतरात्मा। उसका ज़मीर उसका मालिक नहीं होता है, बल्कि वे अपने ज़मीर का मालिक होता है। Death has no fear for him, मौत उसके लिए कोई डर नहीं रखती है। He is always ready to embrace it, वह इसे हमेशा गले लगाने के लिए तैयार रहता है। He is not attached to the world, वह दुनिया से लगाव नहीं रखता है। He doesn't pay any heed love और हेट, वे प्यार और नफ़रत पर ध्यान नहीं देता है। नेक्स्ट स्टेंजा है, Who hath his life from rumours freed, whose conscience is his strong retreat, whose state can neither flatterers feed, nor ruin make oppressors great. जो अपनी ज़िंदगी को अफवाहों से आज़ाद रखता है, जिसका ज़मीर उसको मजबूती से रोके रखता है, जिसको चापलूस लोग प्रभावित नहीं कर सकते और ना जालिम लोग उसको बर्बाद करके महान बन सकते। रेफरेंस सेम रहेगा, context. In these charming lines, the poet tells us about some qualities which are essential for a happy life. इन आकर्षित पंक्तियों में पोएट हमें कुछ गुणों के बारे में बताता है जो एक खुशहाल ज़िंदगी के लिए ज़रूरी हैं। He is so strong, nothing can touch him. वे बहुत मजबूत होता है, कुछ भी उसे छू नहीं सकता। Explanation. Here the poet says that the happy man is above false rumours. कवि हमसे यहाँ कहता है कि एक खुशहाल आदमी झूठी अफवाहों से आज़ाद रहता है। He is not influenced by them. वे उनसे प्रभावित नहीं होता है। If he has any problem, अगर उसे कोई परेशानी है, then it is solved very easily by him. तो इसे बहुत आसानी से उसके द्वारा हल कर ली जाती है। His mind is always balanced. उसका दिमाग हमेशा संतुलित रहता है। False flattery doesn't fill him with vanity. झूठी चापलूसी उसे घमंड से नहीं भरती है। नेक्स्ट स्टेंजा है, Who envies none whom chance doth raise, nor vice who never understood how deepest wounds are given with praise, nor rules of state but rules of good. वे उन लोगों से नफ़रत नहीं करता है जो मौका मिलने पर ऊपर उठे हैं, और ना उन लोगों से नफ़रत करता है जो बुरे काम करके आगे बढ़े हैं, जो ये कभी नहीं समझ सका कि तारीफ़ के साथ कितने गहरे ज़ख्म दिए जा सकते हैं। वे सिर्फ राज्यों के नियमों को नहीं मानता, वे सिर्फ अच्छे नियमों को मानता है। रेफरेंस सेम रहेगा, कॉन्टेक्स्ट है। In these charming lines the poet tells us that a happy man is free from envy and praise. इन आकर्षित पंक्तियों में पोएट हमसे कहता है कि एक खुशहाल आदमी जलन और तारीफ से आज़ाद रहता है। He follows the rules of good conduct. वे अच्छे आचरण वाले नियमों को फॉलो करता है। Explanation. Here the poet says that a man who wants to lead a happy life. Poet हमसे यहाँ कहता है कि एक आदमी जो खुशहाल ज़िंदगी की तरफ बढ़ना चाहता है, he has these qualities in himself. ये सारी खासियतें उसके अंदर होती हैं। He doesn't have any ill will for those who have become great by chance or by dishonesty.
वे उनके लिए कोई बुरी भावना नहीं रखता है जो इत्तेफाक से या बीमारी से महान बन गए हों। He does not look after them at all. वे उनकी बिल्कुल भी फिक्र नहीं करता है। He does not recognise and any other rules of government except the rules of goodness. वे सरकारी नियमों को नहीं मानता है बल्कि भलाई वाले नियमों को मानता है। नेक्स्ट स्टेंजा है, who God doth late and early pray, more of his grace than gifts to lend, who entertains the harmless day with a well chosen book or friend. जो दिन रात खुदा की प्रार्थना करता है, जो इसके बदले में खुदा से सिर्फ दया और आशीर्वाद चाहता है, जो अपने दिन को मज़े के साथ बिना किसी नुकसान के एक फ़ायदेमंद किताब और दोस्त के साथ गुजारता है। रेफरेंस सेम रहेगा। Context. In these charming lines the poet tells us about the piety of a happy man. इन आकर्षित लाइनों में पोएट हमें एक खुशहाल आदमी की भक्ति के बारे में बताता है। He is always praying to God. वे हमेशा खुदा की प्रार्थना करता रहता है। He passes his time in harmless amusement. वे अपने समय को बिना किसी नुकसान के मनोरंजन के साथ गुजारता है। Explanation. For a happy life it is necessary that we should be good. खुशहाल ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है कि हमें अच्छा होना चाहिए। The man who wants to lead a happy life, वे शख्स जो खुशहाल ज़िंदगी तरफ बढ़ना चाहता है, he should pray to God every day. उसे खुदा की रोज़ प्रार्थना करनी चाहिए। He should be best hope to God. उसे ईश्वर से अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए। He should does not harm to anyone and should pass his day cheerfully in the company of a good book or friend. उसे किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए और उसे अपने दिन को खुशी के साथ एक अच्छी किताब या दोस्त के साथ में गुजारना चाहिए। This man is free from servile bands of hope to rise or fear to fall. Lord of himself though not of lands, and having nothing he hath all. ये आदमी दास के बंधन से आज़ाद है, आगे बढ़ने की उम्मीद और गिरने के डर से भी आज़ाद है। ख़ुद का मालिक है, अगरचे उसके पास ज़मीन जायदाद नहीं है और कुछ भी नहीं है, मगर फिर भी सब कुछ है। रेफरेंस सेम रहेगा। Context. In these charming lines the poet tells us that a happy man is free from everything. इन आकर्षित पंक्तियों में पोएट हमसे कहता है कि एक खुशहाल आदमी सारे चीज़ों से आज़ाद होता है। Nothing can bind the happy man. कुछ भी एक खुशहाल आदमी को नहीं बांध सकता। His self control is his greatness wealth. उसका ख़ुद पर कंट्रोल उसकी सबसे महान दौलत होती है। Explanation. This life is full of hopes and fears. ये ज़िंदगी डरों और उम्मीदों से भरी हुई है। The man who wishes to lead a happy life should avoid both.
वे आदमी जो आगे बढ़ने की इच्छा करता है, दोनों को अनदेखा करना चाहिए। He should not work like a slave in the hope of getting success. उसे गुलाम की तरह काम नहीं करना चाहिए सफलता पाने की उम्मीद में। He should not fear failure. उसे विफलता से नहीं डरना चाहिए। These things should not disturb him. ये चीज़ें ये चीज़ें उसे डिस्टर्ब नहीं करेंगी। He should be master of himself although he has no worldly possessions. उसे खुद का मालिक होना चाहिए अगरचे उसके पास दुनियावी ज़मीन जायदाद नहीं हो। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल ifti sir को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.